हेलो दोस्तों, ये है samsung कंपनी का इन्वर्टर fridge का sensor और thermal fuse. तो इसकी वर्किंग बता दूं मैं आपको। ये होता है defrost sensor. Defrost sensor से आप समझ गए बर्फ़ को मेल्ट करने का। जब ओवर आइजिंग होती है तो ये किसी भी को सप्लाई देता है कि अंदर कूलिंग प्रॉपर हो चुकी है बंद करवाने के लिए, ठीक है। और ये thermal fuse होता है, इसका काम होता है जैसे हीटर हमारा कंटिन्यू ऑन रह गया तो इसका काम होता है सप्लाई ब्रेक करने के लिए। एक सेफ्टी डिवाइस होता है, ये खुद को जला लेता है और सप्लाई ब्रेक हो जाती है तो हीटर बंद हो जाता है। इसकी टेस्टिंग बता दूं मैं आपको। इसकी वैल्यू जो होती है तकरीबन तीन पॉइंट सात किलो ओम से लेकर साढ़े चार किलो ओम तक होती है। इसके बीच में आती है तो ये ओके है, वरना ख़राब मानी जाएगी। तो चेक करते हैं दोस्तों, देखो चार किलो ओम दिखा रहा है। अब इसे हीट करेंगे तो इसकी वैल्यू डाउन होनी चाहिए। इसकी वैल्यू डाउन हो रही है और ठंडा करने पे इसकी वैल्यू बढ़ेगी, तो ये ओके माना जाएगा, वरना ये ख़राब है, ठीक है। अब हम चेक करेंगे thermal fuse की टेस्टिंग। तो अपने मल्टीमीटर को आपको बज़र वाले ऑप्शन पे सिलेक्ट कर लेना है। हमने सिलेक्ट कर लिया है। ये वायर जो आ रही है हमारे thermal fuse के हैं, तो अब इसमें ही कनेक्ट करेंगे हम। आप देख सकते हो मैंने दोनों वायर कनेक्ट कर दिए। इसमें वैल्यू शो कर रही है पर कंटिन्यूटी नहीं आ रही। इस कंडीशन में ये thermal fuse ख़राब है, तो आपको इसे चेंज करना पड़ेगा। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो कमेंट करके करके ज़रूर बताना। बहुत मेहनत लगती है भाई, एक लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।